तो फ्रेंट स्वागत है एक और नए वीडियो में और आज हम आ गया है फिर से एक इस इस्कूल का टूर कराने काफी कमेंट आ रहे थे आपके पिछले वीडियो पर पिछला वीडियो मैंने लिटिल फलावर इस्कूल पर बनाया था और काफी लोग बोल लाय थे जीम एकेड दूस्टे सबस्क्राइब करना उन्यां जरूर्ब करना जरूरी देना मलत शाय heel Hyun toute यह है और ये खालओ से चले है। को कि जो कि अचुल के गेट के सामने यह राइज स्कूल देख सकते हैं और यह जो जी आम एकेडमी श्कूल और जो इसकूल है और सेट जेबियर्स स्कूल एक ही पास है यह देख सकते हैं काफी अच्छा इस्कूल है और जो इस्टुडेंट होगे आके कमेंट में जरूर बताएं कि यह मतलब कैसा इस्कूल है कैसी पढ़ाई होती है और तो अभी ले चलते हैं आगे काभी दिखाते हैं यहां देख सकते हैं तो एक और बात बता दें आपको जैसे एक यह बील्डिंग दिख रही है आपको यह भी जीया में केडमी किया है और एक और बील्डिंग है असलब यह काफील जादे बच्चे है इसलिए और बील्डिंग है आपको यह जो दिख रहा है आपको यह वाइट कलर का दिख रहा है एक और बील्डिंग है तो उसको भी दिखा देते हैं आपको और यह राए यह दूसरा बील्डिंग है उसका काफी बड़ा इस्कूल है एक उधर भी है दिख रहा होगा आपको और यह रहा एक यह जाता है रोट और यह सेंट जेवियर्स बोर्ड लगा है देख सकते हैं यह भी काफी लंबा है और अब ही चलते हैं सेंट जेवियर्स स्कूल के आग है देख सकते हैं यह में गेट इसका यह दिद दिख रहा है आपको तो आये चलते हैं देखते हैं कुछ दिखाने लाइक होगा तो दिखाएंगे जरूर तो बने रहीगा वीडियो में क्पलाक अरिको प्याएंगे घ्युक्तों rice रही हैं में खिखाने लेकी हैं देखते हैंी यह को चलते हैं हैं और एक दोते हैं सुजब बना रगे सकते हम भी सोने कि उっちゃेखते हैं Mid-viet- मेश्र बनाबै कर वेगने हैं cenny कि देख सकते हैं काफी लंबा इसकूल है और यह सकूल जो है यहां का सबसे बहुता बहुते हैं तो यह देख सकते हैं 40 पतास बसे भी खड़ी हैं उसका कैम्पस उदर हैं तो यही सब है इसकूल का यह रामेन गेटिश का झाल झाल